हेलो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स आज अपन इस Model Paper के अंदर मैथ के Model Paper पे बात करने वाले हैं। स्टूडेंट्स आपका इंग्लिश का पेपर बहुत अच्छा हुआ था, आप सभी ने कमेंट पे करके जवाब दिया था मेरे को। आपका हिंदी का पेपर कैसा हुआ वो भी मेरे को इसके कमेंट में जवाब देके बताना। और आप ये जो मैथ का Model Paper डाल रहा हूँ ये भी आपका वैसा का वैसा होने वाला है जैसा एग्जाम का आपका हिंदी और इंग्लिश का आया है। तो सेम इसी पैटर्न पे एग्जाम होने वाला आपका। आप वीडियो पूरा देखना, इसके बाद में ईवीएस का भी डालूंगा मैं। तो देख स्टार्ट करते हैं आज अपन मैथ का Model Paper. तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, angle less than right angle is known as. तो देखो राइट एंगल से लेस होता है तो उसको एक्यूट एंगल बोलते हैं अपन। स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक कर देना। जो ये एंगल दिए हैं इनको मेजर करना है और किस टाइप का एंगल है ये बताना आपको। तो देखो ये आप मेजर कर लोगे तो मेजर करोगे तो 110 डिग्री का ये एंगल है और उसको ऑब्ट्यूज एंगल बोलते हैं। ये 90 डिग्री का है जिसको राइट एंगल बोलते हैं और ये 65 का आएगा जिसे एक्यूट एंगल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है smallest 4 digit number is, सबसे छोटा 4 नंबर का डिजिट कौन सा होता है? तो देखो ये 1000 होगा इसके अंदर। फिर है आपको ट्रू और फॉल्स बताने हैं। Number of 36,375 is written as 36,375, बिल्कुल सही है, ट्रू होगा। तो यहाँ पे आपको एग्जाम में ट्रू लगाना है, टी लगाना है। Place value of digit 3 in number 4375 is 30। तो देखो ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे 30 नहीं होके 300 होती है इसकी place value. Smallest 4 digit number is 9999। तो देखो ये रॉन्ग है, स्मॉलेस्ट नहीं होती, ये तो लार्जेस्ट यूनिट है इसकी। फिर है in the given figure write the fractional and decimal form of shaded area. देखो आप क्वेश्चन देख रहे हो, आप रफ ले लो साथ में और उसको सोल्व भी करते जाओ खुद भी। देखो इसको फ्रैक्शनल फॉर्म में तो देखो 12 है और ब्लैक कितने हैं 6, तो सिक्स अपॉइंट ट्वेल्व हो जाएगा। इसको आप काट सकते हो तो वन अपॉइंट टू आ जाएगा और डेसिमल फॉर्म में 0.5 आ जाएगा। फिर क्वेश्चन है 6, Radhika purchase 10 metre long rope. Radhika 10 metre लंबी रस्सी लाती है मार्केट से। She divide rope equally among her 4 sisters. उसके 4 सिस्टर्स हैं, इसमें 4 मिस प्रिंट है, तो 4 सिस्टर में उसको बांटना है। तो बताओ हर एक के पास कितनी रस्सी आएगी? तो देखो रस्सी की लंबाई 10 मीटर है, उसको 4 सिस्टर में बांटना है 10 मीटर को, तो देखो 4 से डिवाइड कर देना, 2.5 मीटर हर एक सिस्टर के हिस्से में रोप आ जाएगी। तो इसको डिवाइड कर देना आपको। Naman wants 2.25 metre cloth in stitch of shirt. Naman है वो 2.25 मीटर का कपड़ा लाता है शर्ट सिलवाने के लिए। How much metre cloth is necessary to stitch 3 shirt. तो कितने 3 शर्ट के लिए कितना कपड़ा चाहिए? तो क्या करना है, कुछ भी तो नहीं करना, मल्टीप्लाई करना है, तो आंसर आपका मिल जाएगा।
फिर है extreme digit in number 623, तो देखो एक्सट्रीम डिजिट है 3, मल्टीप्लाई बाय निखिलम सूत्र। देखो निखिलम सूत्र देखो 40 इंटू थर्टी है, तो देखो 40 के नीचे आपको 30 लिखना है, प्लस 4 और प्लस 3, क्योंकि 10 से अबव जा रही है, तो फिर इस प्रकार से 14 प्लस 3 और 12 आ जाएगा, तो इनको ऐड करेंगे तो 17, यहाँ पे 12 आ जाएगा, फिर 17 और 1 2 आ जाएगा, और फिर इसको 182 इसका आंसर निकल जाएगा, जो मैंने पहले भी आपको एक्सप्लेन बहुत अच्छे से कर रखा है। मोहन हैज थाउजेंड, टेन थाउजेंड, मोहन के पास टेन थाउजेंड रुपीज हैं। ही बॉट वीट, गेहूं खरीदता है वो 4500 के, और चावल खरीदता है one hundred, sorry, one thousand six hundred के। तो फिर उसके पास इतना खरीदने के पास कितनी मनी बचती है? देखो टोटल मनी ये थी, फिर उसमें से इतने और इतने रुपए के वो वीट और राइस खरीद लेता है, तो कुछ नहीं करना, दोनों को जोड़ के माइनस करना। देखो वीट 4500 के खरीदे, राइस खरीदे 1600 के, टोटल कितने खरीदे उसने 6100 के खरीदे, तो टोटल अमाउंट 10,000 था उसके पास, तो माइनस कर देना 3900 रुपीज मनी लेफ्ट बच जाएगी उसके पास में। ए ड्रम कंटेन 220 लीटर है, एक ड्रम के अंदर 220 लीटर ऑयल आता है। How much oil will 340 drums contain, तो इस प्रकार के 340 ड्रम होंगे तो कितना लीटर उसमें ऑयल आ जाएगा। तो मल्टीप्लाई करना है, कुछ भी नहीं करना, तो आपका आंसर आपको मिल जाएगा। वीडियो आप पूरा देखना, सभी को आप रफ में सोल्व करना, आपको कुछ नहीं करना, एग्जाम में इसी बेस पे आपका पेपर होने वाला है। Find out the factors 9 and 27, write their common factor 2 and identify highest common factor. देखो 9 के फैक्टर 1 3 और 9 है, 27 के फैक्टर 1 3 9 और 27 है। कॉमन फैक्टर इसमें 1 3 9 है क्योंकि दोनों में मैच कर रहे हैं, और इसमें हाईएस्ट फैक्टर 9 हो जाएगा। राइट द मिसिंग डिजिट, आपको देखो ऐड करके दिया हुआ है, यहाँ पे मिसिंग डिजिट देखो क्या आएगा, 4 है तो 6 आ जाएगा, 6 और 4 कितने होते हैं 10 होते, 0 आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे कितना आएगा, 7 और 1 8 होते हैं, तो यहाँ पे क्या आना चाहिए आपका देख के आपको बताना है। तो देखना इसके अंदर यहाँ पे 9 आना चाहिए क्योंकि 6 और 4 10 होते हैं, 7 और 1 8, तो एक ये भी आएगा, तो यहाँ पे 9 आ जाएगा, मैंने मिसप्रिंट में लिखा नहीं है। Find out the sum of 7325 and 1963, तो आपको जोड़ना है, कुछ भी नहीं करना, ऐड करना, सम करना है इनका। Mohan has one lakh sorry eighteen thousand, he bought wheat for 9,500 and rice 4,600, how much money left with. देखो इसके पास इतने रुपए थे, 18,000 रुपए थे टोटल, उसमें से 9,500 के उसने गेहूं खरीदे, 4,600 के इसने राइस खरीद लिए, तो कितना बचेगा। देखो टोटल बोट कितना का खरीद लिया उसने, तो देखिए टोटल 14,100 का और माइनस करोगे तो 3,900 आपके पास बच जाएगा, कुछ भी नहीं करना आपको। आगे है Meera has 20,974 rupees अस्सी पैसे of the he had spend 10,544 rupees forty पैसे and remaining amount the equally divided between for her son and daughter, how many rupees each will get. देखो मीरा के पास इतने रुपए थे और वो इतना खर्च कर देता। देखो टोटल मनी बीस हजार नौ सौ चौहत्तर पॉइंट अस्सी पैसे थी, कितना खर्चा हुआ दस हजार पाँच सौ चौवालीस पॉइंट चालीस रुपये खर्चा हो गया। लेफ्ट मनी कितनी बची दस हजार चार सौ तीस पॉइंट चालीस बची। अब उसके दो, एक बेटी और एक बेटा था तो दो के अंदर डिवाइड करना तो टू से डिवाइड कर दोगे आपका आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट है time of sixty second is called. sixty second के टाइम को एक मिनट बोलते हैं, सबको पता है ये। आइडेंटिफाई द फॉलोइंग ट्रू और फॉल्स लगाना। The change second into minute we divide second by sixty, true answer है इसका। There are 360 second in one hour, बिल्कुल फॉल्स है। 360 सेकेंड इन वन आवर, वन आवर में इतने नहीं होते हैं, थ्री थर्टी सिक्स थाउजेंड होते हैं, सॉरी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स होते हैं, छत्तीस सौ बोल सकते हैं उनको। और ये बिल्कुल फॉल्स होगा। डेड आवर वन एंड हाफ आवर होते हैं जिसको डेड आवर बोल सकते हैं, 150 मिनट होते हैं, नहीं ये फॉल्स होगा क्योंकि आपको पता है एक घंटे और 30 मिनट को जोड़ते हैं तो 60 और 30 नब्बे होते हैं, तो ये 90 आता है यहाँ पे, 150 गलत है यहाँ पे। नेक्स्ट है divide gram unit by thousand to change into kilogram unit. Three upon four K G means seven fifty grams, one upon four K G means two fifty grams. इसको मैच करना है, four and four and half kilometre four thousand five hundred metre हो जाएगा, seven and half container seventy five M M हो जाएगा, one hundred, one thousand five hundred one fifty centimetre हो जाएगा। To take a round of square field Dev had walked forty metre, find the side of the equal. देखो स्क्वायर फील्ड, देखो एक स्क्वायर है जिसकी चारों साइड बराबर होती है, उसका टोटल एरिया 40 मीटर है, मतलब आप उसके चारों तरफ चलोगे तो 40 मीटर चलना है, तो एक साइड में चलोगे तो कितना आएगा, एक साइड उसकी 10 मीटर, क्योंकि चारों साइड बराबर होती है। तो आपको वैसे आंसर तो पता लगा कि 10 मीटर एक साइड है उसकी, क्योंकि 10 इंटू फोर करोगे तो 40 हो जाएगा, लेकिन आप लैंग्वेज में आंसर ले तो देखो फोर इंटू साइड पेरीमीटर हो जाएगा, side perimeter upon four, forty upon four, तो 10 मीटर आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है नेक्स्ट देखते हैं, the length and width of room floor is 6 meter and 9 meter respectively. In this room one mat covers an entire floor. Find out the area. देखो लेंथ कितनी 6 मीटर, विड्थ कितनी 9 मीटर, एरिया कितना हो जाएगा टोटल लेंथ इंटू विड्थ, तो इनको मल्टीप्लाई कर देना है और अपना आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट है 7500 M L measurement in a litre. तो देखो ये क्या हो जाएगा seven lit seven and half litre, ये अपना लीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन देखिए, 10 cans of 5 litre, 20 cans of 3 litre, 50 cans of 2 litre can be filled from oil drum of 200 litre. How many cans of 1 litre can be filled from remaining amount of oil. Question को ध्यान से समझना इसको। देखो तो ड्रम है उसका टोटल अमाउंट कितना है 200 लीटर है, 10 कैन 5 लीटर के तो टोटल 50 लीटर हो गया ये, 20 कैन 3 लीटर के हैं तो टोटल 60 लीटर हो जाएगा, मल्टीप्लाई करना है। 50 कैन 2 लीटर के हैं तो टोटल 30 लीटर हो जाएगा। अब टोटल जोड़ो सभी को 140 लीटर हो जाएगा। अब कैन अपना पास टोटल कितना था 200 का, माइनस करो तो 60 लीटर। तो अब 60 लीटर और बढ़ना है इस ड्रम को, तो फिर अपन को एक एक लीटर के कितने कैन चाहिए होंगे, एक एक लीटर के 60 कैन ही चाहिए होंगे उसको पूरा बढ़ने के लिए, तो आंसर 60 आ जाएगा। नेक्स्ट है एक्सटेंड द फॉलोइंग पैटर्न। देखो ये एरो है, फिर ये एरो देखो इस साइड में है, तो फिर इसको घुमा के नीचे की साइड में कर दिया, फिर ये इस साइड में घूम गया, तो अब ये ऊपर की साइड में घूमेगा, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर घूमता जा रहा है। देखो इसमें रॉन्ग पैटर्न देखना है, wrong term in 1 6 11 17 21। तो देखो यहाँ पे 1 में 5 ऐड करेंगे 6 आएगा, फिर 5 ऐड करेंगे 11 आएगा, फिर 5 ऐड करेंगे तो 16 आता है, यहाँ पे 17 नहीं आएगा, इसलिए रॉन्ग पैटर्न 17 है यहाँ पे। फिर इन देखो in Jaipur city the number of vehicles facing accident with the month is given below the table. Vehicles, bicycle, scooter, motorcycle, car. Number of accident 3, scooter के द्वारा 12, मोटरसाइकिल 10 और कार 6। देखो ग्राफ बनाना आपको, देखो ये मैंने ग्राफ बनाया है, बाइसिकल बी का मतलब स्कूटर, मोटरसाइकिल और कार। और आप इसमें देखो 10 तक तो आ गए थे, लेकिन एक में देखो 12 आएगा स्कूटर में, तो मैंने वैसे बना दिए हैं, आपको एग्जाम में ग्राफ में ज़्यादा दिया होगा नंबर ऑफ एक्सीडेंट। तो देखो बाइक के द्वारा कितने, सॉरी बाइसाइकिल के द्वारा 3 है, तो देखो बाइसाइकिल के द्वारा 3, तो यहाँ तक इसको ग्राफ बन जाएगा, इसको डायरेक्ट कर देना आप। फिर स्कूटर के द्वारा देखो 12 है, तो देखो स्कूटर वाली लाइन है यहाँ से लेके ऊपर तक जाएगा, देखो 10 तो यहाँ तक आ गया, 11 और 12 है। फिर आएगा मोटरसाइकिल 10 है, तो मोटरसाइकिल पूरा यहाँ तक जाएगा, और फिर कार है अपनी, तो कार है वो जाएगी अपना सिक्स तक, तो कार सिक्स तक यहाँ तक जाएगी। तो ये अपना एक इजी सा मैथ का Model Paper था, इसी बेस पे आपका एग्जाम होने वाला है। आप इसको ज़रूर देख लेना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना और इसको लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका ये Model Paper आपको कैसा लगा। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही, थैंक यू।